आज आप सिखेंगे टेक्स्ट सिलेक्ट करना, साथ ही सिखेंगे होम टैब में क्लिप बॉर्ड ब्लॉक के अंतरगत, कट टेक्स्ट करना, अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आए, तो इसे लाइक करें, अन्य लोगों के साथ इसे शेयर करें, और नई वीडियोस की जानकारी के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें. किसी भी वर्ड, सेंटंस या परिग्राफ को कट, कॉपी या डिलीट करनी के लिए सबसे पहले उसे सिलेक करना होता है. सेंटंस को सिलेक करनी के लिए जहां से सेंटंस शुरू हो रहा है, वहां माॉस ले जाएं. और क्लिक करके बटन को छोड़े बिना जहां तक sentence सिलेक करना हो वहां तक माउस को ड्रैक करें देखिये ये sentence सिलेक्ट हो गया है अगर पूरे paragraph को एक साथ सिलेक्ट करना हो तो paragraph के शुरू में या आखिर में माउस से तीन बार जल्दी-जल्दी क्लिक करें ऐसा करने पर पूरा परेग्राफ सिलेक्ट हो जाएगा यदि आप फाइल का पूरा मैटर एक साथ सिलेक्ट करना चाहते हैं तो उसके लिए शॉटकट की है CTRL प्लस A यह देखिए CTRL और A की इसको प्रेस करने पर पूरा मैटर एक साथ सिलेक्ट हो गया है अगर किसी मैटर को कट करके कहीं और पेस्ट करना हो तो पहले उस मैटर को सिलेक्ट कर लें यह हमने इस फर्स परेग्राफ को सिलेक्ट किया है मान लिजिए इसको हमें यहां से कट करके कहीं और पेस्ट करना है इसको सिलेक करने के बाद Home Tab के Clipboard Block में Cut का Option मिलता है इस पर क्लिक करें या फिर Shotcut Keys Ctrl प्लस X प्रेस करें Cut करने पर Matter अपनी जगह से यानि जहां से हमने उसे Cut किया था वहां से हट जाता है अब आप इसे अपने डॉक्यूमेंट में या किसी और डॉक्यूमेंट में जहां भी जितनी भी बार पेस्ट करना चाहते हैं कर सकते हैं हम इसी डॉक्यूमेंट में इसको नीचे पेस्ट करना चाहते हैं जहां भी उस document को paste करना हो, वहां पर पहले click करें, और फिर clipboard block में जाकर, paste option पर click करें, या फिर shortcut keys control और V press करें, यह देखिए, नीचे दो बार हमने इसको paste कर दिया है, और जितनी बार आप paste करना चाहें, उतनी बार इसे paste कर सकते हैं, इसी तरह किसी matter को copy करने के लिए, उस matter को select करके, clipboard block में जाएं, यहाँ copy option दिखेगा, उस पर click करें, या फिर shortcut keys, control और C प्रेस करें, यह matter copy हो गया है, अब इसे आप अपने document में, या किसी और document में, कहीं भी कितनी भी बार paste कर सकते हैं, paste करने के लिए, जहाँ इसे paste करना है, वहाँ पर click करें, हम इस paragraph को यहाँ उपर paste करना चाहते हैं, तो यहाँ पर click करके, हम clipboard block में paste पर click कर देंगे, या फिर shortcut keys, control और V, प्रेस कर देंगे, यह देखिए, यह matter यहाँ पर paste हो गया है, copy करने से, वो matter अपनी जग, यानि जहाँ से हमने copy किया था, वहाँ पर भी रहेगा, और जहाँ paste किया है, वहाँ भी रहेगा, MS Word 2016 के इस अध्याय में आज आपने सीखा, text select करना, साथ ही सीखा, home tab में clipboard block के अंतरगत, cut, copy और best options का उप्योग करना, अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई हो, तो इसे like करें, अने लोगों के साथ इसे share करें, और नई वीडियो की जानकारी के लिए हमारे YouTube चैनल को subscribe करें,